और स्वागत है आपको YouTube channel finyoedge पे। अगर आप हमारे YouTube channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि हम लोग जो हमेशा अच्छे वाले stock के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। अभी यहाँ पे आज हम लोग इस stock के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है gail. gail stock में हम लोग देख रहे हैं कि आज एक अच्छा सा तेज़ी आया है और ग्राफ देखेंगे आज का तो हम लोग को पता चलेगा कि इसमें और तेज़ी शायद से आ सकता है। उसके पहले यहाँ पे हम लोग अगर 6 महीना पहले से प्राइस देख लेते हैं gail का, gail में देख सकते हैं 76.45 के आसपास stock चल रहा था 6 महीना पहले। उसके बाद यहाँ पे जो एक थोड़ा सा गिरावट हम लोग को देखने को मिल रहा है जो कि 69.50 के आसपास stock पहुंच गया था। उसके बाद आप देखेंगे stock पे कंटिन्यूअसली जो है यहाँ पे तेज़ी देखने को मिल रहा है। यहाँ पे हम लोग देखेंगे stock में जो कि 104 रुपये के आसपास भी stock पहुंच गया था। उसके बाद stock में फिर से एक गिरावट आया है और stock जो है अभी 85.60 के आसपास ट्रेड हो रहा है। अभी gail में जो है कुछ तेज़ी जो आज आया है उसके पीछे एक अपडेट आया है, तो हम लोग share करेंगे वो अपडेट आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से। रिक्वेस्ट करेंगे पूरा वीडियो पे बने रहिए ताकि आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल जाए, stock के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो यहाँ पे 6 महीने में हम लोगों ने जो देखा stock का प्राइस 76 से लेके 104 के आसपास पहुंच गया था। उसके बाद फिर से इसमें गिरावट आया है और अब stock जो है 85 के आसपास ट्रेड हो रहा है। एक महीने का बात करते हैं तो एक महीने के अंदर देख सकते हैं stock जो है 101 रुपया 60 पैसे से कंटिन्यूअसली यहाँ पे जो है सेलिंग बना हुआ था और stock में देख सकते हैं कंटिन्यूअसली जो इसमें अपट्रेंड थोड़ा सा एक आया था, फिर से इसमें जो गिरावट चल रहा है। तो एक महीने में जो है stock बहुत ज़्यादा गिरने को हम लोग को देखने को मिला है, बहुत ज़्यादा इसमें सेलिंग प्रेशर बना हुआ था एक महीने में। यहाँ पे 101 रुपये से stock जो है यहाँ पे देखेंगे तो हम लोग 85 रुपीज़ में आ गया, मतलब एक महीने के अंदर stock जो है 15 से 16 रुपया डाउन आ गया। यहाँ पे 5 डेज का इन्फॉर्मेशन निकालते हैं तो 5 डेज पहले stock का प्राइस 91.40 के आसपास ट्रेड हो रहा था। यहाँ पे देखेंगे तो हम लोग थोड़ा एक जो अपट्रेंड देखने को मिला था 92 के आसपास, फिर से इसमें गिरावट आया है। तो दोस्तों अभी तक जो हम लोगों ने ग्राफ देखा इसमें हम लोग को ये बात जो पता चल गया कि 6 महीने के अंदर stock जो है 76.45 से लेके 104 रुपये के आसपास पहुंचा था। उसके बाद कंटिन्यूअसली stock में गिरावट आया है। एक महीने में stock में जो है 15 से 16 रुपये हम लोग के गिरावट देखने को मिला है। 5 डेज का बात करते हैं तो 5 डेज के अंदर भी stock में करीबन 5 से 6 रुपया डाउन ट्रेंड देखने को हम लोग को मिल रहा है। यहाँ पे आज का देखेंगे, आज में यहाँ पे जो है ग्राफ में एक इंटरेस्टिंग हम लोग को ग्राफ का पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। stock देखेंगे आप तो कंटिन्यूअसली यहाँ पे जो है अपट्रेंड बनता हुआ दिख रहा है, बीच में यहाँ पे थोड़ा एक डाउन आया था, फिर से stock में जो तेजी बनता हुआ दिख रहा है। अभी यहाँ पे जो तेजी बन रहा है हम लोग को लग रहा है आगे भी इसमें थोड़ा बहुत तेजी हम लोग को देखने को मिल सकता है।
और जैसे कि हम लोग को पता है कुछ दिन से stock market में थोड़ा बहुत गिरावट बहुत सारे स्टॉक्स में देखने को मिला है, बट यहाँ पे देखेंगे gail में अच्छा खासा तेजी हम लोग को बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे आज का रेट का अगर प्राइस का बात करेंगे तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं stock का प्राइस ओपन प्राइस 85.20 है एंड हाई प्राइस 86.35 का दिया है, लो प्राइस दिया है 82.75 का। ओपन प्राइस होने के बाद 85.20 के बाद stock जो है करीबन 1 रुपया के आसपास या फिर 85 टू 90 पैसे के आसपास जो है इसने रिटर्न दिया है। अभी यहाँ पे देखते हैं हम लोग आज का जो यहाँ पे परसेंटेज में अगर देखते हैं कितना रिटर्न मिला है, ये भी एक अच्छा हम लोग को इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। 1.72% के आसपास जो है आज के डेट में इसने रिटर्न दे दिया है और अमाउंट में बात करेंगे तो 1.45 का रिटर्न दिया है। तो ये stock में, gail stock में और इसके पहले भी जो है हम लोगों ने कुछ वीडियोस बनाया था और शायद से ही जो है आपने और भी कुछ इसके बारे में इन्फॉर्मेशन निकाला रहेगा gail stock के बारे में। अगर आप gail stock के बारे में इंटरेस्ट रखते हैं या फिर आपने stock लिया रहेगा तो ज़रूर वीडियो को पूरा देखिए। अभी यहाँ पे एक दिन का आज के डेट पे हम लोग जो इन्फॉर्मेशन निकाला, यहाँ पे अभी तक जो है इन्फॉर्मेशन अच्छा खासा निकल के आ रहा है, ग्राफ भी बहुत इंटरेस्टिंग बनता हुआ दिख रहा है और यहाँ पे हम लोग परसेंटेज में भी देखा एक अच्छा खासा रिटर्न देता हुआ दिख रहा है। अभी यहाँ पे आगे का हम लोग इन्फॉर्मेशन निकाल लेते हैं कि आगे ये stock में शॉर्ट टर्म के लिए भी ये stock में कितना तक हम लोग को एक रिटर्न मिल सकता है। और जैसे कि हम लोगों ने जब ये stock के बारे में रिसर्च किया है तो आपको बताना चाहेंगे कि ज़्यादातर लोग जो है ये stock को लेके अभी बुलिश है और उसके पीछे रीज़न भी आपके साथ share ज़रूर करेंगे। तो ये stock के पीछे जो है ज़्यादातर लोग बुलिश है, बड़े बड़े दिग्गजों ने भी ये stock जो है खरीद के रखने के लिए बताया है। तो अभी यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि आगे ये stock में और क्या अपडेट आ सकता है या फिर कितना प्राइस मिल सकता है अगर हम लोग शॉर्ट टर्म के लिए लेते हैं। तो हम लोग अगर आज का एनएससी का डेटा देखते हैं दोस्तों तो बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे ट्रेडेड वॉल्यूम हम लोग को देखने को मिल रहा है। 1,72,43,308 के आसपास जो है ट्रेडेड वॉल्यूम है। शायद से बहुत दिन के बाद मतलब gail में जो है इतना अच्छा एक ट्रेडेड वॉल्यूम हम लोग को देखने को मिल रहा है बहुत दिन के बाद। 1 करोड़ के ऊपर है, 1,72,43,308। तो यहाँ पे जो अभी ट्रेडेड वॉल्यूम है, इसके अलावा यहाँ पे जो अभी बाकी जो हम लोगों ने इन्फॉर्मेशन देखा ग्राफ का भी, तो हम लोग को लग रहा है कि stock में तेज़ी आ सकता है। और यहाँ पे फेस वैल्यू की बात करते हैं तो फेस वैल्यू 10 का यहाँ पे दिख रहा है, 10.00। तो यहाँ पे अगर हम लोग सिक्योरिटी वाइज यहाँ पे देख लेते हैं, सिक्योरिटी वाइज डिलीवरेबल पोजीशन जो है यहाँ पे अगर देखते हैं आज का, तो आप देख सकते हैं क्वांटिटी ट्रेडेड 1,72,000 के ऊपर, 72 लैक्स के ऊपर है। And deliverable quantity gross across client level जो है 42,92,165 का दिख रहा है। परसेंटेज में deliverable quantity to traded quantity का जो परसेंटेज है तो 89 का परसेंट है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो है अभी ट्रेडेड वॉल्यूम देखने को मिल रहा है और ग्राफ भी जो हम लोगों ने देखा, ग्राफ का पैटर्न भी अभी एक अच्छा बनता हुआ दिख रहा है और ये stock में जो है एक अच्छा अपडेट भी आया है। इसके चलते हम लोग को लग रहा है कि ये stock में जो है तेज़ी बन सकता है। रिक्वेस्ट करेंगे अगर आप ये stock लेते हैं खुद से ज़रूर रिसर्च कर लीजिए। हम लोग का एक ओवरव्यू है कि ये stock में तेज़ी आ सकता है। आगे आपके साथ share करेंगे कि ये stock में कितना तक प्राइस हम लोग को लग रहा है कि कितना एक टारगेट प्राइस रखना चाहिए करके। ज़रूर आप वीडियो में पूरा बने रहिए। कि हम लोगों ने बताया कि ये stock में जो कुछ अपडेट्स आया है या फिर अच्छा जो है अपडेट आया है, तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं GAIL wins leader award at Frost and Sullivan Terrace Sustainability 4.0 award. तो gail को जो है अभी अवार्ड दिया गया, एक लीडर का अवार्ड मिल चुका है और ये एक अच्छा खबर है गेल्स के लिए और gail के stock में जो इन्वेस्ट किया उन लोगों के लिए भी, क्योंकि इसी के चलते stock में और थोड़ा बहुत एक जो है प्राइस में अपडेट आ सकता है, जहाँ पे stock में थोड़ा मजबूती देखने को मिल सकता है। और इसमें जो है अभी जो फिलहाल लग रहा है हम लोग को stock में जो है, अगर आप ये प्राइस खरीदते हैं, अभी ये stock खरीदते हैं तो इसमें जो है 3 से 4 रुपये आपको शॉर्ट टर्म में एक्स्ट्रा मिल सकता है। मतलब ये stock जो है अभी करीबन जो है 88 से लेके 89 तक आप एक टारगेट प्राइस रख के चल सकते हैं, जहाँ पे ये stock में आपको 3 से 4 रुपये आराम से शॉर्ट टर्म के लिए देखने को मिल सकता है। ये सिर्फ एक हम लोग का ओवरव्यू है। रिक्वेस्ट करेंगे आप खुद से ज़रूर रिसर्च कर लीजिए, क्योंकि gail Stock में हम लोग को बीच बीच में एक गिरावट भी देखने को मिला है अभी तक जो हम लोगों ने रिसर्च किया है इसके gail Stock के ऊपर। और स्टॉप लॉस का फिलहाल हम लोगों ने उतना देखा नहीं है, क्योंकि अगर आप gail Stock लेते हैं, यहाँ पे जो अपडेट आया उसके चलते हम लोग को लग रहा है 3 से 4 रुपये आराम से इसमें मिल सकता है। रिक्वेस्ट करेंगे स्टॉप लॉस ज़रूर रखिए, कोई भी stock में स्टॉप लॉस रखना बहुत ज़रूरी होता है। और यहाँ पे जो हम लोगों ने अभी तक इन्फॉर्मेशन निकाला उसके चलते stock में तेज़ी आ सकता है। आशा करते हैं जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दिया है इस वीडियो के माध्यम से वो आपको अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड share जरूर कीजिए दोस्तों। वीडियो को कंप्लीट करने से पहले बताना चाहेंगे, अगर आपको एक एंजल ब्रोकिंग से trading and demat account open करना है तो उसका लिंक जो हम लोगों ने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे देके रखा है। अगर आप हमारे यहाँ से अकाउंट ओपन करते हैं एंजल ब्रोकिंग का ट्रेडिंग एंड डीमैट अकाउंट, तो आपको एक साल का जो भी AMC रहेगा वो फ्री हो जाएगा, अकाउंट ओपनिंग भी फ्री होगा एंड ऑनलाइन प्रोसेस हो जाएगा। तो ज़रूर एक बार देख सकते हैं अकाउंट ओपन करके एंजल ब्रोकिंग से बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। तो वीडियो को यहाँ पे ही कंप्लीट करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड share जरूर कीजिए। अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर।